अभी कुछ दिनों पहले मैं Kabir Vani का एक सॉन्ग सुन रहा था। वैसे सॉन्ग बोलना अप्रोप्रिएट नहीं होगा, भजन सुन रहा था बोलो। स्कूल में हम सबने कबीर हो, रहीम हो, मीरा हो, इनको पढ़ा है और सब जानते हैं कि कबीर हो, मीरा हो, रहीम हो, कि किस तरह से चंद लाइनों में कितनी जीवन से जुड़ी हुई गहरी और अर्थपूर्ण बात ये लोग कह जाते थे। अब दूसरा सच पता है क्या है? दूसरा सच ये है, जो हम सब हैं जानते हैं इन लोगों को, लेकिन उनकी कही हुई बातें सब भूल जाते हैं, खास तौर पर यंग टाइम के अंदर बिल्कुल याद नहीं रहता। और कारण यही है कि उसको हम एक एकेडमिक लेसन की तरह पढ़ते हैं, पढ़ाने वाले टीचर भी जिस अंदाज में पढ़ाते हैं तो उसमें कोई हम ज़्यादा गहराई में नहीं जाते, हम एक एग्ज़ाम पास करना होता है और हम भूल भाल जाते हैं। बाय एंड लार्ज अगर देखा जाए तो young people don't get connected to these old geniuses. I will tell you a story. When my son was very young, यानी जब वो सिर्फ पांचवी पास किया था उसने, तो पब्लिक स्कूल में पढ़ता था। पांचवी के बाद आपको एक लैंग्वेज का चुनाव करना पड़ता है। वो लैंग्वेज में से आप कोई भी लैंग्वेज ले सकते हो, चाहे वो Hindi हो, संस्कृत हो या फ्रेंच हो। अब like many other public schools के जितने किड्स होते हैं, उनके Hindi जो होती है ना, Hindi अक्सर पब्लिक स्कूल के बच्चों की अच्छी नहीं होती। लिखना पढ़ना सब बिल्कुल ऊपर ऊपर से होता है। संस्कृत तो आप भूल ही जाओ कि संस्कृत में किसी का इंटरेस्ट होता है। But his French was very good, very good. Almost पांचवी तक पूरे के पूरे नंबर आते थे उसके फ्रेंच में। सो नेचुरली जब पांचवी के बाद ये ऑप्शन मिली तो my son wanted to take French after the fifth class, कि टेंथ पांचवी से दसवीं तक फ्रेंच लेंगे। मैंने उसको बोला कि भाई ये नहीं हो सकता कि फ्रेंच पढ़ के करोगे क्या। फ्रांस किसी ज़माने में एक सुपर पावर हुआ करती थी, लेकिन उसका जो वर्चस्व है वो अब खत्म हो चुका रहा होगा किसी ज़माने में, किसी ज़माने में सुपर पावर रहे होंगे, मगर आज कोई भी विदेशी भाषा अगर सीखनी हो ना आज के ज़माने में, तो मेरे हिसाब से आपको चाइनीज़ सीखनी चाहिए या स्पेनिश सीखनी चाहिए। चाइनीज़ इसलिए क्योंकि वो बढ़ती हुई पावर है, स्पेनिश इसलिए कि वर्ल्ड में after English second most spoken language में से है। और वो भी वैसे देखा जाए तो उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की डेट में गूगल ट्रांसलेटर नाम की जो चीज़ आ गई है, उससे किसी भी लैंग्वेज को आप कम्युनिकेट कर सकते हो, किसी भी कंट्री में चले जाओ।
तो मैंने अपने बेटे को बोला कि भाई पाँच से दस क्लास तक के बीच में सिर्फ और सिर्फ Hindi लेनी है, वरना तुम कबीर को, मीरा को, रहीम को, इनको पढ़ने और समझने से चूक जाओगे, पक्का चूक जाओगे। जो सुपरफिशियल नॉलेज भी जो होती है जो लोगों को, वो भी रह जाएगी तुम्हारी। उसके Hindi में इस पीरियड के बीच में नंबर कम आए एज यूजुअल, तो भी वो आज भी रिपेंट नहीं करता। वो बोलता है कि ये ठीक किया कि अपने देश की अपनी भाषा आनी चाहिए और उसमें जो इतने महान लोग हैं उनके बारे में पता होना चाहिए था। अब जब मैं Kabir Vani सुन रहा था तो सुन के मुझे फिर वही का वही ख्याल आया कि इतने गहरे मीनिंग वाली जो चौपाइयां हैं या दोहे हैं, ये यूथ किस तरह से और कैसे मिस कर जाता, क्यों उससे कनेक्ट नहीं हो पाता। ऑब्वियसली कारण तो जो साफ दिखता है, ऐसा लगता है जैसे कि कबीर हो, ये कबीर हो, मीरा हो या रहीम हो, ये स्पिरिचुअल बातें कर रहे हैं, आध्यात्म की बातें कर रहे हैं, और ये जो बातें कर रहे हैं वो उम्र वाले लोगों के लिए ज़्यादा है। और स्क्रिप्चर में उस पर्टिकुलर एज के अंदर कोई इंटरेस्ट होता नहीं है इस एज के अंदर यूथ के लिए। मेजरली देखो तो यंग पीपल जो हैं वो इंटरेस्टेड किस चीज़ में, वो इंटरेस्टेड इस चीज़ में है कि जीवन में आगे कैसे बढ़े, भगवान से कैसे मिले, इसमें इंटरेस्टेड नहीं है एज ऑफ नाउ। सफल कैसे हो, पैसा कैसे कमाएं, प्रसिद्ध कैसे हो, पावर कैसे आए। लेकिन संसार में देखा जाए तो फॉर एग्जाम्पल चाहे पावर हो, चाहे तरक्की हो, चाहे पैसा हो, ये भगवान तो नहीं है लेकिन भगवान से कम भी नहीं है। यंग एज में अगर चलते हुए सौ लोगों से अगर आप पूछो कि बॉस पैसा चाहिए या भगवान चाहिए, तो I would not be surprised कि उसमें मेजोरिटी ऑफ लोग जो है वो पैसे को ऑप्ट करें। यही पर्पज है इस podcast series का कि ऐसी चौपाइयों को, ऐसे दोहों को उठाना और उनके जो अंदर छुपे हुए, जो गहरे छुपे हुए जो मैसेजेस हैं या मीनिंग है उसके, उसको इस तरह से बताना कि कैसे वो आज के यूथ को आगे बढ़ने में हेल्प करेंगे। मेरा जेन्युइनली उन दोहों को सुनने के बाद मेरा ये मानना है कि अगर आज के ज़माने में कबीर होते तो वो एक रॉक स्टार Management guru होते या motivational guru होते। बातों के अंदर खाली स्पिरिचुअलिज्म या गहरी बातों के अंदर स्पिरिचुअलिज्म नहीं छुपा हुआ, दुनियादारी की बहुत सारी जो छुपे हुए नियम है वो भी उनकी बातों के अंदर है। जो पहली चौपाई पाई या पहला दोहा जो मैं इसमें पिक करना चाहता हूं वो कबीर का सबसे फेमस दोहा है, सबसे फेमस। क्या है दोहा वो? वो गुरू गोविन्द दोऊ खड़े काके लागूं पांय, गुरू गोविन्द दोऊ खड़े, काके लागूं पांव। बलिहारी गुरु आपको, जो गोविंद दियो मिलाए, कबीरा गोविंद दियो मिलाए। अब अपेरेंटली सीधा मीनिंग जो है वो साफ है कि अगर भगवान और गुरु दोनों खड़े हों और किसी एक को चुनना हो उसमें से, तो आप गुरु को चुनो, क्योंकि उसी के कारण से आप भगवान तक पहुंचे हो, अदरवाइज आप पहुंच ही नहीं सकते थे। और क्या होता है गुरु का मतलब, देखो तो गुरु का मतलब ट्रू सेंस में, ट्रू डेफिनेशन के सेंस में होता है कि ऐसा व्यक्ति जो आपको अंधेरे से उजाले तक पहुंचा दे, जो आपको अंधेरे से उजाले तक पहुंचने का रास्ता दिखा सके, जो ज्ञान देता है। इस ज्ञान वर्ड को नोट कर लो, पकड़ लो इसको ध्यान से। तो जो देता है उसको हम गुरु बोलते हैं। जैसे सिख लोग होते हैं ना, देखा है ना कि गुरुद्वार जाते हैं, यानी कि गुरु के घर में जाते हैं, घर में जाते हैं, सर झुकाते हैं, शीश झुकाते हैं और उससे सीखते हैं गुरु से, इसीलिए उनको सिख कहा जाता है। सिख कौन हुआ? जो सीखे गुरु से, है ना। तो इसलिए ये जो रिश्ता है गुरु के साथ का होता है, वो रिश्ता ये होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो आपको अंधेरे से उजाला दिखाता है या आपको कुछ सिखाता है जिससे आपको सीखने का मौका मिलता है। बिल्कुल सेम वे में जैसे स्पिरिचुअलिज्म के लिए भगवान से मिलने के लिए दोहे के हिसाब से गुरु की जरूरत होती है, इसी तरह सेम वे में अगर आपको बाहर के जीवन में अगर आगे बढ़ना है, सफल होना है, चाहे वो सफलता के आपकी डेफिनेशन पैसा कमाना हो, फेमस होना हो या पावर की चाहत हो आपको, तो आपको इसमें इस चीज के लिए भी एक गुरु लगेगा। ऐसा गुरु जो आपको रास्ता दिखा सके, आपको ज्ञान दे सके, आपको सिखा सके कि ये जो चीजें आप चाह रहे हो इन तक पहुंच पाना कैसे संभव होगा। आई ऑलवेज से, ये मेरा फेवरेट लाइन है कि लर्निंग लीड्स टू अर्निंग। ये लाइन नोट कर लो। आप अपना फोकस अगर आप सीखने पे रखते हो, यानी लर्निंग पे रखते हो, तो जितना आप सीखोगे उतना मार्केट प्लेस में आपकी वैल्यू जो है वो बढ़ती जाएगी, यानी आपकी अर्निंग जो है अपने आप बढ़ती जाएगी। तो earning is directly proportionate to your learning, कि जितना आपकी सीख बढ़ेगी उतना आपकी अर्निंग बढ़ेगी। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, तय है ये।
मेरा इसमें ना बेहद यकीन है कि फोकस हमेशा लर्निंग पर होना चाहिए। और कॉर्पोरेट वर्ल्ड में तो एक टर्म जो है ना बहुत यूज होती है जिसको बोलते हैं रैट रेस। कितने लोगों ने आपने सुनी है, कितनी पॉपुलर है? और भाई कॉर्पोरेट वर्ल्ड में ज्वाइन कर लिया तो तुम भी एक रैट रेस का हिस्सा हो गए, हो ही जाते हो। और ऊपर से बेस्ट पार्ट पता है क्या है उसके अंदर, कि अगर ये रेस आप जीत भी जाओ तो भी क्या बोलते हैं कि रैट तो रैट ही रहेगा, फिर भी आप चूहे के चूहे ही रहोगे। सुनते हो ना ये सब कॉर्पोरेट वर्ल्ड में काम करने वाले लोग हैं जो। पता है ये क्यों होता है? क्योंकि सबका फोकस होता है आगे बढ़ना, तरक्की करना अपनी जॉब के अंदर। जैसे कोई जंग हो रही हो ना, जंग, कट थ्रोट कंपटीशन होता है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, और सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट होता है। तो naturally everyone in corporate world, सब लोग ऐसे लड़ते हैं जैसे कोई जंग लड़ रहे हो, तो उसके लिए चाहे उनको इस्तेमाल करना पड़े साम दाम दंड भेद, सब किस्म के नाटक पॉलिटिक्स आपको कॉर्पोरेट वर्ल्ड में मिल जाएगा। और हो क्यों ना, इस जंग को जीतने के लिए और दूसरा तरीका होता भी क्या है जो हमें पढ़ाया जाता है। लेकिन मेरा मानना यह है बॉस कि एक दूसरा तरीका है, बेहतर तरीका है। Instead of focusing on promotion, अगर आप अपने आप को बेहतर और बेहतर बनाते चले जाते हो तो आप किसी भी रेस में, मान लो अगर आप हिस्सा नहीं लेते हो, मान लो क्या अगर आप अपने ऊपर काम कर रहे हो तो आप किसी रेस में हिस्सा नहीं ले रहे, आप आप सिर्फ अपने ऊपर काम कर रहे हो। नेचुरली जब आप बेहतर काम कर रहे हो तो आपकी तरक्की अपने आप हो जाती है, आपको किसी रेस का हिस्सा नहीं बनना पड़ता। अगर आपका एम्प्लॉयर जिसके पास आप काम कर रहे हो और अगर आप बेहतर बन गए हो और वो किसी भी वजह से अंधा है या बेवकूफ़ है, वो आपको नोटिस नहीं कर पा रहा या वो आपकी इस चीज़ को एक्नॉलेज नहीं कर पा रहा, तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहो कि आपको कोई ना कोई दूसरा एम्प्लॉयर लेने आ जाएगा जो आपकी इस एबिलिटी की बेहतर कीमत देगा। बिल्कुल जो एबिलिटी होती है ना, जो काम करने की कैपेबिलिटीज होती है ना, वो बिल्कुल ऐसी खुशबू की तरह होती है कि जिस भी फील्ड में आप काम कर रहे हो, अगर आप चाहो या ना चाहो, लोगों से वर्ड ऑफ माउथ होता है ना, जैसे कोई अच्छी फिल्म आए और वर्ड ऑफ माउथ से तरक्की कर जाती है, तो सेम वे में अगर आपकी कैपेबिलिटी स्ट्रांग है अपनी फील्ड में तो उसकी खुशबू आपके सर्कल में, आपके मार्केट प्लेस में अपने आप फैल जाती है और जो अच्छे एम्प्लॉयर हैं वो आपको ढूंढते ढूंढते अपने आप आ जाएंगे। बहुत ही पुरानी कहावत है कि जब चेला तैयार होता है ना तो गुरु अपने आप प्रकट हो जाता है। यानी आपको क्या करना, आपको सिर्फ सीखने का संकल्प करना है। जब सीखने की डिजायर स्ट्रॉन्ग तरीके से डिजायर आकर आपकी होगी, तड़प जैसी होगी बिल्कुल सीखने की, तो जो कुछ भी सीखना चाहते हो ना, जो कुछ भी सीखना चाहते हो, वो अपने आप सिखाने वाला कोई ना कोई आपके सामने प्रकट हो जाएगा। क्योंकि अक्सर लोग ये पूछते हैं कि मैं तो सीखना चाहता हूँ, गुरु कहाँ मिलेगा? तो तुम उसकी परवाह मत करो, तुम सीखने की डिजायर दिखाओ, बस इतना सा। और दूसरी तरह से देखो तो एक बात आपको पक्के तौर पे कह सकता हूँ कि आपके आसपास हर आदमी, चाहे वो आपके परिवार में हो, अड़ोस पड़ोस में हो, दोस्ती में हो, रिश्तेदारी में हो, ऑफिस में हो, हर किसी के अंदर कुछ ना कुछ ऐसी खूबियां हैं जिससे आप कुछ ना कुछ जरूर सीख सकते हो। तो एक तरह से अगर आप देखो तो अलग-अलग तरीके से आप अपने चारों तरफ गुरुओं से घिरे हुए हो। हर आदमी गुरुओं से घिरा हुआ है। जैसे पानी होती, पानी के अंदर मछली होती है ना, तो उसको पता नहीं है कि वो पानी के अंदर ही है, और वो सोचे मैं प्यास कैसे बुझाऊं। तो आपके चारों ओर आप घिरे हुए हो। All you have to do is कि अपनी ईगो को गिराओ और जितना सीखने की अगर इच्छा रखो तो आप सीख ही जाओगे। अब देखा जाए तो वैसे किताबें हों, आसपास के व्यक्ति हों, यूट्यूब हो, यूट्यूब पे इतने सारे इंटरव्यूज देखने को मिलते हैं, motivational गुरुज हों, ज्ञान देने वाले जो स्पिरिचुअल गुरु हों, आपको जीवन में बहुत कुछ सिखा सकते हैं। आप सीखने वाले होने चाहिए। इस चीज़ के ऊपर तो कि गुरु कहाँ से मिलते हैं या किससे कैसे सीखा जा सकता है, इस चीज़ पर एक बड़ा लंबा पॉडकास्ट मैंने किया था, जो आप चाहो चैनल पे चले जाओ वो आपको मिल जाएगा। और अगर नहीं मिले गलती से तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं उसका लिंक आपको भेज दूंगा। आने वाले समय में टाइम टू टाइम Kabir के और जो दोहे हैं उसके अंदर जो मैसेज छुपे हुए हैं और गहरे, जो आज के यूथ के साथ कनेक्ट हो सकते हैं और उसके अंदर उसको हेल्प कर सकते हैं इंस्पायर करने के लिए, तो मैं कुछ ऐसे दोहे और उठाऊंगा और एक एक करके उनको कवर करूंगा। और उम्मीद करता हूं कि इससे आपको हेल्प मिलेगी, इंस्पिरेशन मिलेगी जीवन में आगे बढ़ने से, बढ़ने के लिए। तो बस आज के लिए इतना ही।